मित्रों, सबको नमस्कार। पूरे प्रदेश में लगभग अच्छी बरसात हो रही है और अब मैं ये कह सकता हूं कि वर्षा की कमी की जो स्थिति पैदा हुई थी सूखे की, वो अब समाप्ति की ओर है। मैं महाकाल महाराज के चरणों में प्रणाम करता हूं। एक अद्भुत काम मध्य प्रदेश की धरती पर हो रहा है। आदिगुरु शंकराचार्य जी महाराज, जिन्होंने अद्वैत को जन जन तक पहुंचाने की प्रेरणा पैदा की, एक ही चेतना समस्त जड़ एवं चेतन में है, एक ही चेतना, आत्मवत सर्वभूतेषु। और उन्होंने भारत को सांस्कृतिक रूप से जोड़ने का काम, एक रखने का काम किया। उनकी एक प्रतिमा, स्टैचू ऑफ वननेस, एकात्मता की मूर्ति, वो ओमकारेश्वर में हमने बनाई है। आगे अद्वैत लोक भी बन रहा है। जो हमारी रसोई गैस का सिलेंडर है वो चार सौ पचास रुपये में अब रिफिल होगा और ये एक नई योजना हम लोगों ने बनाई है। इसके लाभार्थी आपको पता है, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना में पंजीकृत सभी महिलाओं को लाभ मिलेगा, बहनों को लाभ मिलेगा। और मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना में पंजीकृत ऐसी बहनें जिनके नाम से घरेलू गैस कनेक्शन है किंतु जो उज्ज्वला की हितग्राही नहीं है, उनको भी लाभ मिलेगा। बहन के स्वयं के नाम पर कनेक्शन होना चाहिए। अब इसके लिए हम पंजीयन कर रहे हैं, आपके पास सारे निर्देश आ गए। पंजीयन मुख्यमंत्री लाडली बहना पोर्टल पर किया जाएगा। सिलेंडर रिफिलिंग योजना के के लिए एक तो लाडली बहना पोर्टल पर किया जाएगा। ऐसी लाडली बहनें भी खुद को पंजीकृत कर सकेंगी जिन्हें उज्ज्वला योजना का लाभ मिल रहा है। पंजीयन का कार्य उन सभी केंद्रों पर किया जाएगा जहां लाडली बहना योजना में हमारी बहनों ने पंजीयन कराया। ये पंजीयन का कार्य करने के लिए केंद्र बनाना है, जिम्मेदार लोग बैठाना है, ताकि फटाफट हमारे पंजीयन का कार्य हो सके। पच्चीस सितंबर से ये पूरी शासन द्वारा पोर्टल पर पंजीकृत पात्र हितग्राहियों की सूची प्रदर्शित कर दी जाएगी और बढ़ते रहेंगे तो समय समय पर इसको अद्यतन करते रहेंगे। सामान्यतः हम पाँच अक्टूबर तक इसको ख़त्म कर देंगे। पंजीयन के लिए जो आवश्यक दस्तावेज है, L P G I D, Ladli Behna का समग्र I D, दो ही चीज़ें हैं। और इस पंजीयन के बाद उन बहनों के खाते में अंतर की राशि जो है चार सौ पचास और एक्चुअल जो दरें हैं वो राशि उनके खाते में। उज्ज्वला रसोई गैस योजना की तो कंपनी गैस कंपनी को हम देंगे, वो खाते में भुगतान करेगी, और लाडली बहना का सीधे हम बहनों के खाते में डालेंगे। तो इसको आप पूरी गंभीरता के साथ, क्योंकि मैंने आज मेरा संदेश टेलीविज़न पर भी चल रहा है कि कल से मतलब सोलह तारीख से ये पंजीयन प्रारंभ होगा। मित्रों, एक और योजना, कई लोगों के नाम प्रधानमंत्री आवास योजना से छूट गए, आवास प्लस में भी उनके नाम नहीं है, लेकिन कच्चे घरों में रह रहे हैं, स्थिति उनकी अच्छी नहीं है। तो मन में आया कि हमारी जो अंत्योदय आवास योजना थी उसका विस्तारीकरण किया जाए और एक मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना हमने बना दी। कैबिनेट ने इसको मंजूरी दे दी। इस योजना में प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ मिलने से वंचित रह गए पात्र परिवारों को मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना के अंतर्गत आवास स्वीकृत किया जाएगा। ये राज्य शासन की योजना होगी। ऐसे परिवार जिनके आवेदन प्रधानमंत्री आवास योजना या ग्रामीण प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत, ये ग्रामीण के लिए है, आवास प्लस ऐप पोर्टल पर स्वतः रिजेक्ट हो गए। नंबर दो, ऐसे परिवार जो भारत सरकार के एम I S portal पर दर्ज होने से छूट गए। फिर ऐसे परिवार जो सामाजिक एवं जातिगत गणना दो हज़ार ग्यारह एवं आवास आवास प्लस की सूची में नहीं है और उन्हें किसी सरकारी योजना में आवास नहीं मिला है, ये इसके पात्र होंगे। योजना से संबंधित आवेदन फॉर्म जनपद पंचायतों द्वारा ग्राम पंचायतों को उपलब्ध कराए जाएंगे। ग्राम पंचायतों के द्वारा सत्रह सितंबर दो हज़ार तेईस से पाँच अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक आवेदन प्राप्त किए जाएंगे। प्राप्त पात्र आवेदक ग्राम पंचायत में फॉर्म भरकर जमा करेंगे और पंचायत सचिव और ग्राम रोजगार सहायक से पावती पाएंगे। आवेदन के साथ जो दस्तावेज जमा होने हैं, समग्र I D, Aadhaar number, bank खाता क्रमांक, मनरेगा का जॉब कार्ड यदि उपलब्ध हो तो, लाडली बहना योजना का पंजीयन क्रमांक, इन सभी दस्तावेजों को स्वयं सत्यापित करके देना है, किसी और को सत्यापित करने की जरूरत नहीं है। सत्यापन के पश्चात राज्य सरकार द्वारा पात्र परिवारों को आवास आवंटन की कार्रवाई प्रारंभ की जाएगी। योजना का लाभ लेने के लिए प्राप्त होने वाले आवेदन प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के पोर्टल पर दर्ज किए जाएंगे।